नमस्कार आप देख रहे हैं खबर अंड्रेट में हूँ आपके साथ राहूल मौरिय। आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर लेकिन उससे पहले एक नजर हेडलाइन्स की हो दौर में रहवासी कच्छे में बैठ कर देंगे धरना कच्छे और गंदगी से परेशान लोग प्रशासन से लगा रहे है गुहार सपाई की कर रहे है माँ भोपाल में सम्विदा स्वास्त कर्मचारियों की हरतार सम्विदा 2018 नीती लागू करनी की माँ ब्लेक फंगस के इंजेक्षन पहुंचे भोपाल मरीजों को मिलेगा इलाज प्रदेश को मिलेगी थोड़ी राहत इंदोर की बाग पंचायत और नगर निगम ने कच्रा उठाने और सफाई करने से पल्ला जाड़ लिया है इसे के चलते रहवासी और रहगीर कच्रे और बद्बू से परिशान हो रहे हैं अब प्रशासन के लिए चुनोती है कि आखिर कौन सफाई कराएगा इंदोर जिला कॉंग्रेस कमिटी और बाग पंचायत रहवासी जाकिर खान ने बताए कि सिरपूर धारोड नुरानी नगर चोराहे के पास में रोड पर कई दिनों से भेंकर कच्रा पड़ा हुआ है जिसके कारण गंदगी और बद्बू फेल रही है गंदगी के कारण चार और बिमारियों के संक्रमन फेलने का डर बना हुआ है उन्होंने बताए कि जहां कच्रा पड़ा है उसके सामने मस्जीद और पीछे मुक्ति धाम है और पास ही हॉस्पिटल और दरगह भी बनी हुई है यह राश्ट्री राजमार्ग इंदोर एहमदाबाद है जब पंचायत के अधिकारियों से कच्रा उठाने के लिए बात की तो अधिकारियों ने साफ मना कर दिया उनका कहना है कि यह पंचायत की सीमा में नहीं है निगम के अधिकारियों से कच्रा उठाने की बात की गई तो निगम के अधिकारियों ने भी अपने जिम्मेदारी से पल्ला जाल लिया निगम और पंचायत के आपसी जगड़े के कारण रहवासियों को गंदगी और बदबू का सामना करना पड़ रहा है इससे परेशान होकर रहवासि धरना देने की चेतावनी दे चुके हैं जब हमने ये मुद्धा लोक्तोनिक मीडियम के माध्यम से उठाया और इसको गठरा उठाने और सभाई वेस्ता को दुरिस्त करने के लिए सभाई करने के लिए जब हम लोगों ने ग्राम पंचायत वार्ट के आलाथकारियों सर्पंच से बात की गई ये जो सिर्पा है कि ग्राम पंचायत वार्ट के अंतरकत नहीं आती इसके बात जब हम लोगों ने नगन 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 के आलाथकारियों से बात की तो नगन नगन के आलाथकारियों नगना करा आए अब मामला ग्राम पंचायत वार्ट को नगन नगन के आपसी जबले में ये सबाई जो होने की ये वो खुलजी हुई है बदनावर में चोपाटी पर भारती थलसेना के सेनिक कनया लाल जाट के पार्थिव शरीर पर फूलों से शद्धासूमन अरपित किये गए उन्हें भावविनी शद्धांजली दी गई रतलाम जिले के गुणावत के एक नगन लाल जाट जो की थलसेना में पदस्त थे बीते दिनों सिक्किम में शहीद हो गए जिनके पार्थिव शरीर को उनके ग्रहगाओं गुणवाद ले जाते समय बदनावर चोपाटी पर देश भक्तों ने फूलों से शद्धासूमन अ अन्य लोग मौजूद थें सरदारपूर पुलिस प्रशासन की महनत का असर अब नजर आने लगा है सरदारपूर और ग्रामिन शेत्रों में लोकडाउन का पूर्ण पालन होता दिख रहा है धार जिले में लोकडाउन 31 मई तक बढ़ा दिया गया है इसके साथ ही सरदारपूर पुलिस प्रशासन ने पूरे लोकडाउन में कड़ी महनत और लगन से कारी किया है और अभी वर्तमान में भी और शक्ती दिखाना शुरू कर दिया है सरदारपूर थाना पुलिस प्रशासन सुभह से तो रात तक संपुन्न सरदारपूर नगर में सक्रिय रहती है बेवजब घुमने वाले लोगों को समधाईश देती है और जरुरत पंडे पर चालानी कारिवाही भी करती है पुलिस ने 33 लोगों पर धारा 188 कारवाई की और 1200 लोगों के चालान काटे गए साथ ही लगबग 1000 लोगों को अस्थाई जेल में भीजा गया जो कि सरदारपूर SDAB.S. कलेश और सरदारपूर SDP.O.P. राम सिंग मेडा के नितरत में थाना प्रभारी अभीनाओं शुक्ला द्वारा काफी मेहनत कर रहे हैं और नए नए तरीके से लोगों और व्यापैरियों को समझाईज दे रहे हैं इसमें वरिष्ट अधिकारियों के मार्ग दर्शन पर करोना माहमारी में कोरोना कर्फ्यू लगवा है हाल ही में लसूर्या थाना प्रभारी की बाइट लेने पहुंचे मीडिया कर्मी पुलकित अगरवाल की गेट पर गाड़ी खड़ी थी इसी दौरान एक सब इंस्पेक्टर ने वहाँ टक कर मार दी सब इंस्पेक्टर नशी की हालत में धूत थे और नाइट ड्यूटी पर थे इसके बाद भी मीडिया कर्मियों के साथ बत्तमीजी की गई नशे में धूत हो विवात करने सब इंस्पेक्टर का नाम धर्मेंद रहे प्रदेश में सम्विदा स्वास्त कर्मचारियों की हरताल दूसरे दिन भी लगाता जारी है मंगलवार को हरताली स्वास्त कर्मचारियों ने ताली ठाली और शंक बजाकर विरोध प्रदेशन किया स्वास्त विभाग में लंबे समय तक सेवाय देने के बाद भी शासन से आविशक सुविधाय नहीं मिलने से खफा सम्विधा स्वास्त कर्मी सम्विधा 2018 निती लागू करने की मांग कर रहे हैं मतिप्रदेश सम्विधा स्वास्त कर्मचारी संग के तहट हरताल जारी है वहीं दूसरी और कर्मचारियों के नहीं रहने पर सभी सरकारी अस्पतालों में आपात कलिन सेवाए प्रभावित हो रही है मतिप्रदेश संविधा कर्मचारियों का कहना है कि कर्मचारियों के नियमिती करण और वेतन रद्दी की मांग को लेकर हरताल की जा रही है माननी मुकवंत्री जी ने जो कोरणा युद्धा के लिए गोशना की है वह आज तक पूरी नहीं हुए ताली ताली फूल बर्चाकर मनुबल बढ़ाया उसके लिए उनको धन्यवाद लेकिन ऐसे मनुबल बढ़ाने से हम लोग संतुष्ट नहीं है हमारा करतब है हम करतब न कदब प्रदेश दिस्वश्ट करमचारी शंग आज जो माननीय प्रधान मंत्री मोदा ने ताली थाली बजाकर कोरोना एददाओं का संवाना को भगाने का प्रयास किया था तो आज हमने भी ताली थाली बजाकर जो हमारे सासन प्रसासन में जो अधिकारी बेठे उनकी कु पुलिस की पूचताच में हो सकते हैं अब कई खुलासे आकाश दुबे पर 7500 रुपे का इनाम भी था लेकिन आरूपी खुद आटों से जा पहुंचा थाने और ड्यूटी अधिकारी से कहा कि मैं आकाश दुबे हूँ आकाश से इंजेक्शन खरीदने वाले इंदौर सीट कवर के मालिक समय तीन लोगों को भी पकड़ने के बाद पुलिस उसकी तलाश कर रही थी कोरोना के बाद ब्लेक फंगस इन दिनों देश में परेशानी बना हुआ है बात अगर मत्यप्रदेश की करें तो सरकार ने इसे महमारी घुशित किया है हलाकि लगातार बढ़ते मामलों के चलते दवाईयों की कमी भी होने लगी है ऐसे में मत्यप्रदेश की राजधानी को मंगलवार से थोड़ा सुकुन जरूर मिला है राजधानी में ब्लेक फंगस इन्जेक्शन की खेप पहुँची है बाक सेवनिया के बायो फेक फार्मा पर इन्जेक्शन लेने वालों की लंबी कतार देखने को मिली M4 टेरेसीन बी इन्जेक्शन की सुरक्षा को लेकर मेडिकल स्टोर के सामने भारी पुलिस बल भी देखने को मिला फिलाल खबरों में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है खबर हंडरे जनता की बुलंदा आवास झाल